हेलो दोस्तों, देखिए ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ratio का बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसको सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसमें कि क्या कर रहा है, ठीक है। तो जैसे यहाँ लिखा है कि the ratio of number of employ male and female in a office A और B is two ratio three दिया हुआ है। ए और बी में जो क्या नंबर ऑफ एम्प्लॉय है मेल और female दोनों का ratio दिया है टू ratio थ्री, ठीक है। दूसरा बात बोल रहा है कि the ratio of the female employ in A and B is one ratio two, A और बी का वन ratio टू दिया हुआ है। ये क्या दिया हुआ है, ये female एम्प्लॉय दिया हुआ है, female, ठीक है। और उसके बाद and the ratio of female employ in A to the total employ in A is one ratio three. अब ए के बारे में बताया है कि ए में जो है ना कि टोटल female एम्प्लॉय और टोटल एम्प्लॉय, मतलब लिखा हुआ है female ए में female एम्प्लॉय अपॉन में टोटल एम्प्लॉय ए का, ए का टोटल एम्प्लॉय, ये ratio दिया है वन ratio थ्री। अब आपसे पूछा क्या है कि कितना the ratio of male employ in A and B, आपको बताना है कि मेल का एम्प्लॉय ए और बी में कितना है, इसको आपको फाइंड करना है। तो इसको कैसे फाइंड करेंगे, तो देखिए इसमें क्या करना है आपको, तो ए जो ratio दिया हुआ है यहाँ पे female एम्प्लॉय, ए में जो female एम्प्लॉय है अपन में टोटल एम्प्लॉय वन ratio थ्री, अब इसको बराबर करना है। अब इसका कोई, इसका मल्टीपल एक्स मान लीजिए और इसका मल्टीपल वाई मान लीजिए। अब female एम्प्लॉय ए में क्या है वाई, इसको वाई या वन वाई लिखेंगे, वाई अपॉन में, और टोटल ए में एम्प्लॉय कितना है टू एक्स, ये बराबर किसके है वन ratio थ्री के, वन बाई थ्री के। अब ये, ये टू इधर चला जाएगा तो वाई अपॉन में एक्स क्या आ जाएगा टू रेश टू बाई थ्री, मतलब वाई का मान टू और एक्स का मान थ्री। अब जैसे ही ये आया तो आपका आंसर बन गया। जैसे अब y के बराबर टू है, x बराबर थ्री है, तो y बराबर टू पुट करेंगे यहाँ पे, तो y बराबर टू पुट किए यहाँ पे तो ये टू हो गया, और यहाँ पे टू पुट करेंगे तो ये चार हो गया, और यहाँ पे x बराबर थ्री पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा इंटू थ्री इंटू थ्री, तो क्या हो जाएगा ए और बी में टोटल, टोटल यहाँ पे हो जाएगा तीन दूना के छः, ये थ्री इंटू टू सिक्स और थ्री इंटू थ्री नाइन, ये सिक्स ratio नाइन ये टोटल हो गया ए में, ए और बी में। और female कितना है two ratio four, female two ratio four, ये टोटल है, ये female है, तो मेल क्या हो जाएगा इसको डायरेक्ट माइनस कर दीजिए, सिक्स माइनस टू गया फोर और नाइन माइनस फोर या फाइव, ये ratio फोर ratio फाइव आपका आंसर सही हो जाएगा, आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन था, आप इसको देखिए, इसको सीखिए, ठीक है। Thank you.